अच्छा, एक और मिस्टेक जो हम लोग कर रहे हैं बहुत ज़्यादा, आप भी कर रहे हो और मैं भी कर रहा था। मिस्टेक ये है, हम लोग टिकटॉक पर वीडियो बनाते हैं, वहाँ से डाउनलोड करके उसके बाद यूट्यूब के ऊपर अपलोड करते हैं। भाई ऐसे बिल्कुल भी आपकी वीडियो ग्रोविंग या वायरल नहीं होगी, ठीक है। ये ट्रिक मैं आपको बताता हूँ। जैसे यूट्यूब की वीडियो जैसे साइज़ होता है वैसे ही इसका साइज़ होना चाहिए वीडियो का अपलोड करने के लिए। हम टिकटॉक वाली वीडियो यूट्यूब पर अपलोड करते हैं, उसका एंगल बड़ा होता है, वो यूट्यूब का साइज़ नहीं होता। तो चलो आओ मैं आपको बताता हूँ इनमें से साइज़ कौन सा है यूट्यूब का।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome to my new vlog. दोस्तों आज मैं इस वीडियो में आपको सबसे बड़ी गलती बताने वाला हूं, जो गलती मैं भी करता आ रहा हूं, आप लोग भी कर रहे हो। <clears throat> दोस्तों बाज़ औक़ात ऐसा होता है, हम टिकटॉक पर वीडियो बना लेते हैं यूट्यूब पर अपलोड करने के लिए, लेकिन ये बिल्कुल गलत है। टिकटॉक का जो वीडियो साइज़ है वो बड़ा है, वो यूट्यूब के लिए नहीं है। यूट्यूब इसे कैंसिल कर देता है, यानी कि आपकी वीडियो ग्रोविंग में नहीं जाती। जो टिकटॉक पर वीडियो बनाते हो वो यूट्यूब पर अपलोड मत करो, ठीक है। यूट्यूब का अपना वीडियो का साइज़ होता है, जैसे कि अब मैं ये बना रहा हूँ वीडियो, ठीक है, तो आप देख लेना ये वीडियो जो है मेरी यूट्यूब साइज़ जितनी ही होगी और ये वीडियो भी ग्रोविंग में जाएगी। हमसे मिस्टेक ये हो रही है कि हम टिकटॉक पर वीडियो बनाते हैं, वो डाउनलोड करके हम यूट्यूब पर अपलोड करते हैं। ये वो लोग वीडियो देखते हैं जिन लोगों को हमने सब्सक्राइब किया होता है या फॉलो जो लोग हमें करते हैं, मतलब वही लोग देख पाते हैं। और दूसरे दोस्त यानी कि वीडियो जो वायरल यूट्यूब कुछ परसेंट वायरल जो करता है वो वीडियो वायरल नहीं होती, क्योंकि वीडियो का साइज़ ही बड़ा होता है, कभी छोटा हो जाता है। इसलिए मैं आपको साइज़ बताने वाला हूँ। आपके पास CapCut app, CapCut app होती है एक, ठीक है।
में चला सकते हो और ये।
CapCut ऐप में वो सब कुछ है जो यूट्यूब के लिए बहुत अच्छी वीडियो क्रिएट करता है। CapCut के अंदर वीडियो का साइज़, मतलब जो हम अपलोड करते हैं यूट्यूब पर वीडियो, उसका साइज़ वो भी मौजूद है। इसमें फ़िल्टर्स भी हैं, इसमें टेम्पलेट्स भी हैं, इसमें सब कुछ है। CapCut ऐप है, आप भी डाउनलोड कर लेना, इंस्टॉल कर लेना प्ले स्टोर से। मैं आपको दिखाता हूँ कौन सा साइज़ यूट्यूब साइज़ है वीडियो का, कौन सा एंगल है, और मैं आ, चलो आओ आपको बताता हूँ, ठीक है।
अच्छा दोस्तों, इनमें से जो फिट वाला है ना, ये बिल्कुल भी नहीं है। ये जो दूसरे नंबर पे है ना नाइन पॉइंट सिक्सटीन, ये ये भी नहीं है। ये इसका है टिकटॉक का नाइन पॉइंट सिक्सटीन, ये टिकटॉक का है। और ये जो है सिक्सटीन पॉइंट नाइन, ये यूट्यूब का साइज़ है, वीडियो एंगल साइज़ है। तो आपने यहाँ पर सर्च करना है, ठीक है, सिक्सटीन पॉइंट नाइन, ठीक है।
ये जो है टिकटॉक की है।
तो आपका जो ये है ना आपका, फिर वीडियो भी वायरल होगी, ग्रोइंग भी होगी और अच्छे व्यूज़ आएंगे, ठीक है।
तो।
और ये वन बाई वन ये फेसबुक का है और ये फोर बी थ्री ये ट्विटर का है, ठीक है। तो गाइस ये मैं आपको बताने वाला था, ये मिस्टेक हमसे हो रही थी, तो याद रखना सोलह पॉइंट नाइन ये यूट्यूब वीडियो का एंगल है, यानी साइज़ है, ठीक है, याद रखना सोलह पॉइंट नाइन ये वीडियो साइज़ है यूट्यूब का। ये capcut ऐप है, इसमें से आसानी से मिल जाएगी। ये आपको मैं दिखाता हूँ, ये ऐप है इधर।